मानने अत्यक्ष महोदय आज मैं आपके बीच देश के लिए बहुत ही महत्पपूर्ण और अइतिहासिक विशय पर जानकारी देने के लिए विशेश तोर पर उपस्तित हूँ ये विशय करोडों देश वास्यों की तरह ही मेरे रुदय के भी करीब है और इस पर बात करना मैं अपना बहुत बड़ा सौभाग्य समझता हूँ ये विशय स्री राम जन्ब भूमी से जुड़ा हूँ ये विशय है आयोध्या में स्री राम जन्ब स्थली पर भगवान स्री राम के भव्य मंदिर के निर्मान से जुड़ा हूँ माननी अध्यक्ष महोदय नव नवंबर दोहजार उन्नीस नव नवंबर दोहजार उन्नीस को मैं करतारपूर साहब परिडोर के लोकारपन हेतू पंजाब में था गुरु नानक देवजी का पांसो पचास्वा प्रकाश परवथा बहुत ही पवित्र वातावरन था उसी दिव्य वातावरन में मुझे देश की सरवोच्छ अदालत द्वरा राम जन्ब भूमी विशे पर दिये गए आयतियासिक फैसले के बारे में पता चला था इस फैसले में माननिय सरवोच्च न्यायले ने कहा था कि स्री राम जन्ब भूमी के विवादिस थल के बीतरी और बाहरी आंगन पर राम लला विराजमान का ही स्वामित्व है माननिय उच्चतम न्यायले ने अपने आदेश में ये भी कहा था कि केंद्र और राज्य सरकार आपस में परामश करके सुन्नी सेंट्रल वकब बौड को पाँच एकर जमीन आवंटिट करें मानिय अद्रग जी मुझे आज इस सदन को पूरे देश को ये बताते हुए बहुत ही खुशी हो रही है कि आज सुबर केंद्रिय मंत्री मंडल की हुई बैठक में सुप्रिम कोड के आदेशों को ध्यान में रखते हुए इस दिशा में महत्वपूर्ण निर्णे लिए गए है मेरी सरकार ने सुप्रिम कोड के निर्देशानु सार स्री राम जन्मस्थली पर भगवान स्री राम के भव्य मंदिर के निर्मान के लिए और इस से सम्मंदित अन्य विशाओं के लिए एक ब्रहद योजना तैयार की है सुप्रिम कोड के आदेशों के अनुसार एक स्वायत ट्रस्ट स्री राम जन्म भूमी तेर्टक्षेत्र रस का नाम होगा स्री राम जन्म भूमी तेर्टक्षेत्र स्री राम जन्म भूमी तेर्टक्षेत्र का गठन करने का प्रस्ताव पारित किया गया है ये ट्रस्ट अयोध्या में भगवान स्री राम की जन्मस्थली पर भव्य और दिव्य स्री राम मंदिर के निर्मान और उससे सम्मंदित विशव पर निर्ने लेने के लिए पूर्ण रुप से स्वतंत्र होगा मान्य अद्यक जी माननिय सर्वोच अदालत के आदेश अनुसार गहन विचार विमर्ष और समवात के बाद अयोध्या में पांच एकर जमीन सुन्नी वकप बोड़ को आवंटित करने का अनुरोथ उत्तर प्रदेश सरकार से किया गया इस पर राज सरकार ने भी अपनी सहमति प्रदान कर दी है मानिय अद्यक जी भारत की प्राणवायू में भारत के आदर्शों में भारत की मर्यादाओं में भगवान सी राम की महत्ता और अयोध्या की एत्यासिक्ता से अयोध्या धाम की पवित्रता से हम सभी भली भाती परिचीद है अयोध्या में भगवान सी राम के भव्य मंदिर के निर्मा वर्तमान और भविश्व में राम लला के दर्शन करने के लिए आने वाले स्रद्धानों की संख्या और उनकी भावनाओं को ध्यान में रखते विए सरकार द्वारा एक और महत्वपून निर्ने लिया गया है मेरी सरकार ने फैसला किया है कि अयोध्या कानून के तहट अधिग्रुहित संपर्ण भुमी जो लगवग 67.703 एकड है और जिसमें भीतरी और बाहरी आंगन भी सम्मिलीज है उसे नवगठीत स्री राम जन्ब भुमी तीर्तक्षेत्र को हस्तार्ण तरीक किया जाए मानिय अध्यश महोदय नव नवंबर को राम जन्ब भुमी पर फैसला आने के बाद सभी देश वासियों ने अपनी लोकतंत्रिक व्यवस्ताओं पर पूर्ण विश्वात जताते हुए बहुती परिपक्पता का उदाहरन दिया था मैं आज सदन में देश वासियों के इस परिपक्प व्यवार की भूरी भूरी प्रसंसा करता हूँ माने देश से हमारी संस्क्रिती हमारी परंपराएं हमें वसुधय कुटुम कम और सर्वे भवन्तु सुकिनः का दर्शन देती हैं इसी भावना के साथ आगे बढ़ने की प्रेणा भी देती हैं हिंदुस्तान में हर पंत के लोग चाहे वो हिंदू हो, मुस्लिम हो, सीख हो, इसाय हो, बवद, पार्शी और जैन हो हम सभी एक ब्रहत परिवार के ही सदर्श्य है इस परिवार के हर सदर्श्य का विकास हो वो सुखी रहे, स्वस्त रहे, सम्रुद्ध बने, देश का विकास हो इसी भावना के साथ मेरी सरकार सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास के मंत्र पर चल रही है आईए आईए इस अहितिहासिक छण में हम सभी सदर्श्य से मिलकर अयोध्या में स्री राम धाम के जिर्णोधार के लिए भव्य राम मंदिर के निर्मान के लिए एक स्वर में अपना समर्धन दे